Yes, dear Space Town, today I have my dear brother Dr. Pradip Sharma and मैं इन्हें प्यार से बोलता हूँ भाई। सो भाई, आज हमारे फेलो रेजिडेंट्स के लिए नॉर्मल लैंग्वेज में जो हम लोगों को सबको समझ में आ जाए, कोविड से हम सब डरे हुए हैं और हम चाहते हैं कि आप हमें इस डर से थोड़ा सा निकालिए, क्या प्रिवेंशन लेना है बताइए, कैसे जीवन को जीना है ये इस सिचुएशन पे हमें निकालिए प्लीज़ थोड़ा सा, और सिंपल लैंग्वेज में निकालिए जो हम लोग को समझ में आए please.
Hello. Hmm Sure, Baji.
Hmm.
Hello, residents. Before I start, let me tell you, Baji and me are from the same school, Don Bosco, Lelwa.
Lilwa.
Yes.
<laughs>
And the year I passed out, he happened to be born that particular year.
hmm.
And here are we discussing COVID. मैं ज़्यादा मेडिकल टर्मिनोलॉजी यूज़ नहीं करूँगा, प्लेन सिंपल शब्दों में आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि हम किस जगह खड़े हैं। I would like to take the opportunity to thank our Space Town Association and lot many senior members who have been really doing fabulous job in this trying moment. So back to COVID. Now the thing is, we all know ये करना है, वो करना है, ये नहीं करना है, डिस्टेंस मेंटेनिंग करना है, मास्क पहनना है, सैनिटाइजर से बार-बार हाथ धोना है, लेकिन कुछ-कुछ फाइनल थिंग्स है जो लोग के को पता नहीं है या बोली नहीं गई है, सो उसको हम लोग को पहले फॉलो करना है। और दोस्त, डरना नहीं है, डरना नहीं है, डरना नहीं है। उसके पीछे बहुत सारा कारण है कि हमें हेल्थ को अपने प्राइम पे रखना है, तो उसके लिए हमें फिजिकल, मेंटल, मेटाबॉलिक ये तीनों को एकदम दुरुस्त रखना है। So now mental is what, डरना नहीं है, इससे घबराना नहीं है। उसके पीछे मेडिकल रीजन क्या है? मेडिकल रीजन ये है कि अगर आप डर गए तो आपका जो इम्यून सिस्टम है वो डाउन चला जाता है। हमारे टी फाइटर सेल्स हैं, जो हमारे सेनापति हैं, मंत्री हैं, T cells, the B cells, जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करके रखते हैं, वो नीचे चले जाते हैं। हमारा सारा सिस्टम बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो जाता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है, ऑक्सीजन डिमांड बढ़ जाता है। सो covid पॉजिटिव जो पेशेंट होता है वो सडनली शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ का फीलिंग आता है, घबराहट होती है और वो इस घबराहट में कुछ गलत सोचने लगता है, तो उससे बचना है। और अगर हम अपने पुराने संस्कारों पे चले जाएं तो कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा पेशेंट अगर किसी के पास है तो साइकेट्रिस्ट के पास है, सिवाय इंडिया में, क्योंकि हमारे पास में हर किसी के पास में गुरुजी है, हर किसी के पास में उसके श्याम बाबा है, किसी के सालासर बाबा है, किसी की माँ काली है, किसी का दरगाह है, किसी का गुरुद्वारा है, किसी का चर्च है।
हम्म।
और हम सोचते हैं कि हमको तो कुछ हो ही नहीं सकता, मेरा वो संभाल लेगा। और अगर हम ऐसा सोचते हैं और उस पर विश्वास करते हैं तो ट्रस्ट मी, ऐसा होता है कि हमारा immune system accordingly charged up हो जाता है and we tide over it. उसके बहुत सारे उदाहरण हैं, उसमें एक छोटा सा मैं समय लूंगा। एक पेशेंट मैंने देखा था जब when I was a budding doctor, just मैंने प्रैक्टिस शुरू की थी अपनी, तो एक डॉक्टर राहुल गुप्ता होते थे, मैं बात कर रहा हूँ ईयर 1990 में, तो बहुत फेमस थे वो लोगों के, आम आदमी के बीच में, बड़े आदमियों के डॉक्टर नहीं थे वो, आम आदमी के डॉक्टर थे।
हम्म।
और लोग कहते हैं कि राहुल गुप्ता ने अगर देख लिया तो मैं ठीक हो जाऊंगा। तो एक बंदे का सर्जरी हुई, उसको हाइड्रोसिल हुआ था, तो सर्जरी के बाद में सेवन डेज के बाद में स्टिच होना खुलना था और वो उसको घर चले जाना था। तो ऐसा हुआ कि उसका वुंड हील नहीं हो रहा था और कंटिन्यूस वहां से डिस्चार्ज हो रहा था। तो सर्जन भी बहुत परेशान, उसने मेडिसिन के डॉक्टर को बुलाया, सारे टेस्ट कराए गए, वहां से जो डिस्चार्ज हो रहा था उसका स्वैब टेस्ट किया गया, कल्चर किया गया, कुछ नहीं आ रहा है, everything is normal, the patient is not recovering and patient was so much depressed कि शायद अब मैं बचूंगा नहीं, मुझे बहुत कोई बड़ी बीमारी हो गई है और मैं मरने वाला हूँ। मुझे अच्छे से याद है कि राहुल गुप्ता उसको देखने आए और इतने सारे टेस्ट हुए, वो उनको अब एक भी पेपर उन्होंने खोल के नहीं देखा। बोले हुआ হয়েছেটা কি? तो इस देखी देखी हट किचु, हाँ उस समय उसका स्वैब टेस्ट, टीबी टेस्ट सारा हो गया था। तो उन्होंने बोला बट কিছুই হয়নি, আমি ওষুধ দিচ্ছি, সাত দিনে তুমি ভালো হয়ে যাবে, যদি ভালো না হয় আমারটা কেটে বাদ দিয়ে দেবো।
वाह।
So sorry for the language, लेकिन उन्होंने यही सब का इस्तेमाल किया था वहां पे।
<laughs> हम्म।
और ट्रस्ट मी, उससे कहीं हल्की दवा उनको दी गई, पर उस पेशेंट को विश्वास था कि राहुल गुप्ता ने देखा, राहुल गुप्ता ने बोला है कि आप ठीक हो जाओगे, और सात दिन में ही responded to that. So this is the immune system, so this is what we need to get it charged. अब आता है कि आप कोविड टेस्ट कराओगे कि नहीं, अगर पॉजिटिव आया तो आप क्या करोगे। और ऐसे सिचुएशन में आपको बता दूं कि मैं अभी भी प्रैक्टिस कर रहा हूं और जा रहा हूं अपने चेंबर और एवरी डे जा रहा हूं, and I happen to see more than twenty twenty five odd positive patients every day, because अगर हम सफर करते हैं तो हमारा परिवार, हमारे फेलो रेसिडेंट्स, हमारी सोसाइटी, सब हमारे लपेट में आते हैं। और इस टेस्ट को कराने के लिए मैं इंसिस्ट करूंगा, क्योंकि अगर हम टेस्ट कराते हैं तो अगर पॉजिटिव आ भी गया तो डरने का कुछ नहीं है, एक आम बीमारी है, खाली इसका जो फैलने की जो रफ्तार है वो काफ़ी तेज है। और अंडरलाइंग अगर मेडिकल कंडीशन नहीं है, जैसे कि डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, ओबेसिटी है, अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ है, ये सारी जो समस्याएं हैं ये नहीं है, या एक्सट्रीम ऑफ एज है, तो आपको डरने का कुछ नहीं, सारा इलाज घर पे होता है। covid पॉजिटिव आता है तो बहुत सारे हमारे पास में नए ट्रीटमेंट के एवेन्यूज खुल गए हैं, वो हम आप पे आजमा सकते हैं, हम ट्राई कर सकते हैं। तो डरने का नहीं, कराना है और है तो उसको ट्रीट कराना है। इसके तीन फॉर्म्स होते हैं, माइल्ड, मॉडरेट, फीवर। माइल्ड में आपको डॉक्टर से भी कंसल्ट करने की दरकार नहीं, मॉडरेट में यस उनकी सलाह जरूर लीजिए, उनका मेडिसिन खाइए। सीवियरिटी डॉक्टर डिसाइड करेगा कि आप घर पे रहोगे, घर पे क्वारंटाइन रहोगे या हॉस्पिटल जाओगे। अब परिस्थिति यह है, मैं आपको बता दूं कि इसको हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि परिस्थिति यह है कि अस्पताल में बेड नहीं है और जो बंदा अस्पताल में भर्ती हो जा रहा है वो बोला मुझे तुरंत निकालो, मैं मर जाऊंगा यहाँ रहूंगा तो। तो जो बाहर है वो अंदर नहीं जा पा रहा, जो अंदर है वो बाहर आना चाह रहा है। तो समझ लो कि आपको कितनी सावधानी बरतनी है and how serious is the condition because of the existing condition, health care conditions. So all of us please do take it seriously. रास्ते में हनुमान बन के घूमने की दरकार नहीं है और मूछों को रोज दो बार धोना है, केसों को दिन में दो बार धोना है, क्योंकि कोविड सिर्फ नाक और मुंह नहीं, मूछे और बाल में भी रहते हैं, उसका भी विशेष ध्यान रखना है। लोगों ने नहीं बोला, अंगूठियां नहीं पहननी है, घड़ी नहीं पहननी है, ये सब सारे प्रोबेबल सोर्सेज हैं जिसको हमको साइंटिफिकली एलिमिनेट करना है, so that we can stay safe. So the message loud and clear to space towners is कि united we stand, divided we fall.
हम्म, Hmm.
So इस समय हमें सबको हाथ में हाथ मिलाकर सबका साथ देना है और अगर किसी को हो गया है तो उसको मदद करनी है बाहर से जितना भी हो सके हर तरह से, और उसको प्रोत्साहित करना है, क्योंकि इसमें लोग डर जाते हैं और डर के नु-, अपना नुकसान कर बैठते हैं, तो वो बहुत ज़रूरी है। रहा बात इम्यूनिटी का, तो जैसे मैंने कहा मेटाबॉलिक अच्छा खाइए, विटामिन सी एनरिच फूड खाइए, आंवला है, मौसमी है, अ, च्यवनप्राश है, फिर बाबा जी की वो गिलोय फिलोय जो भी है, अगर आपको उसमें विश्वास है तो डेफिनेटली वो आपको हेल्प करेगा। मैं कहता हूँ आपको हेल्प करेगा।
बट मैं एक चीज़ रोकना चाहूँगा, अ, इन दिनों, इन दिनों सारे डॉक्टर्स मैं देख रहा हूँ बा-, बाबा जी का च्यवनप्राश खा लो, ये खा लो, वो खा लो, और पहले शायद बहुत ज़्यादा प्रमोशन नहीं होता था इन आयुर्वेदिक सब्सटेंसेस का, तो अभी ऐसा क्या चेंज आ गया कि सब डॉक्टर्स भी बोल रहे हैं कि भाई ये खा लो वो खा लो?
नहीं नहीं नहीं, आपने मेरा गलत, हाँ गलत इंटरप्रिटेशन किया।
हम मैं शायद गलत समझ लिया हूँ।
मैंने कहा कि अगर आपको उस पर विश्वास है, आपको अगर विश्वास है तो वो जरूर काम करेगी, तो वो जरूर करेगी और, अ, करनी भी चाहिए।
तो आप हम्म, नहीं वो तो मैं हम्म, हम्म,
और, अ, उसके अलावा बहुत सारी, जैसे मैंने तीन चार महीने पहले लोगों को कहा था कि जो फ्लू क्वाड्री का वैक्सीन है वो उसका शॉट ले लो, तो लोगों ने लिया भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
एंड
रिसेंटली
और अभी रिसेंटली उसका आर्टिकल, बहुत बड़ा आर्टिकल भी आया जो कि तीन महीने बाद आया है कि थाईलैंड में ऑलमोस्ट एवरीवन कंपलसरी है, सबको लेना है। और उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में भी लोग ले रहे हैं। फ्लू क्वाड्री जो वैक्सीन है इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में इनकॉर्पोरेट हो गई है और बच्चों को अनिवार्य हो गया है कि they should take two shots in a gap of one month, six months and seven month they should take.
hmm
और आने वाला टाइम इज वेरी डिफिकल्ट, कौन सा वायरस क्या म्यूटेट करके आएगा, तो ये कवरेज हमें बनाए रखना है। अभी नया जो आया है कि एमएमआर, ये वैक्सीन भी, इसका भी लिंक मैं इसमें आपको दे दूंगा, आप लोग उसमें जाके उसको देखिएगा कि एमएमआर में जो 15 मंथ्स में हम लोग देते हैं, फिर 5 इयर्स पे भी देते हैं, तो ये जो वैक्सीन है उसका जो रुबेला कंपोनेंट है उसका जो स्ट्रक्चरल फॉर्मुलेशन और कोविड का काफ़ी एक जैसा है, तो ये वैक्सीन भी हेल्प करती है।
हम्म
तो जहाँ जब हमें कुछ नहीं होगा तो हम डेफिनेटली इसको करेंगे, क्योंकि 2020 का मैच है और एक रन या दो रन से जीता जाता है, तो जिसके पास में ये हथियार रहेगा वो वो जीत जाएगा। और क्या, डर के आगे जीत है, इसके आगे मैं क्या कहूँ।
कुछ कंट्रोवर्शियल बातें हो रही है, कोई बोल रहा है कि मास्क पहनना खतरनाक है, कोई बोलता है मास्क पहनना ठीक है, कोई बोलता है मास्क पहनने से तो आप उसी वायरस को वापस अंदर ले रहे हो। तो इस पर भी थोड़ा सा अगर क्लैरिटी अगर मिले आपकी तरफ से।
आप अगर जैसे इवनिंग को आप वॉक कर रहे हो उस समय आपको मास्क पहनने की जरूरत नहीं है। अगर आप डिस्टेंसिंग मेंटेन कर रहे हो, रोड पे चल रहे हो, अकेले चल रहे हो, गाड़ी अकेला ड्राइव करके जा रहे हो, तो मास्क पहनना आपका जरूरी नहीं है, क्योंकि आपका अगर आपने बहुत ज़्यादा अपने आप को मास्क से घेर लिया है तो आपका सैचुरेशन कम हो जाता है, पेरिफेरल कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाता है, तो you are more prone to that infection.
हम्म। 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 हम्म।
So एक surgical mask proper distance maintain करते हुए एन नाइन्टी फाइव है, आप यूज करिए, जब दरकार नहीं है तो उसको मत करिए।
क्योंकि हम्म। क्योंकि वो मास्क भी एक रिमाइंडर है कि कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकली हिट कर रहा है कि भाई वी आर ऑल स्केर्ड।
Over don't overdo things.
तो अगर आप जैसे बोल रहे हैं कि नहीं ठीक है, अगर आप इवनिंग वॉक कर रहे हो घर पे शांति से नीचे वॉक कर रहे हो, तो अगर आप नहीं मास्क पहनते हो तो नथिंग टू वरी।
आ, देखो ये मेरे मुंह से मत बुलवाओ, क्योंकि मास्क पहनना चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है, क्योंकि अभी हम कम्युनिटी स्प्रेड में आ गए हैं और ये बहुत ज़्यादा पीक कर रहा है इस समय, और ऑलमोस्ट इसका कन्वर्शन मतलब अगर मैंने दस कराया तो सेवन टू एट पॉजिटिव आ रहे हैं, और इसका वायरल जो लोड है वो इतना ज़्यादा नहीं है, तो पेशेंट रिकवरी बड़ा स्मूथली कर जा रहे हैं।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन हाल में आ, हमारे दो यंग पेशेंट स्पेस टाउन के दो है जो कि आज ही हॉस्पिटलाइज हुए हैं, जिनका सैचुरेशन गिर गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे में हल्के में नहीं लेना है और कि सभी तो ठीक हो जा रहे हैं तो फिर क्या होता है।
हम्म।
तो देख लो, आपके सामने लाइफ एग्जाम्पल है कि दो बंदे आज भर्ती हुए हैं और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि जो अंदर गए होंगे वो बाहर निकलने के लिए डेस्परेट होंगे अभी, क्योंकि अंदर भी हालत बहुत ख़राब है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि आईसीयू में जब आप जाते हो और वहाँ पे अगल बगल जब डेथ होती है और पेशेंट रात भर चिल्लाता है, उसमें अगर आप स्वस्थ हो, हाफ स्वस्थ हो, तो आप तो दिन में सौ बार दुआ मांगोगे जीने की और वहाँ से निकलने की। तो ऐसे में सावधानी is very important, is very important.
तो हम लोग अभी हेवन में हैं, this is right now heaven and the hospital अगर गलती से पहुंच गए हम लोग तो सिचुएशन तो बहुत ज़्यादा ख़राब है।
हाँ, तो ये बहुत सही कहा आपने कि तुमने कि कि हॉस्पिटल जाना नहीं है, जाना नहीं है तो नहीं जाना नहीं है तो हेल्थ को बना के रखो, एक नंबर।
हम्म हम्म <laughs> हम्म हॉस्पिटल जाना नहीं, ठीक है। हम्म
दो नंबर, पॉजिटिव सोचो, लॉकडाउन को ब्लेसिंग समझो इन डिस्गाइज।
हम्म हम्म हम्म
आज हम बैठ के यहाँ जो डिस्कस कर रहे हैं, मैं अपना बक्सा लेके नहीं निकल पड़ा काम पे, तो लॉकडाउन है।
हम्म हम्म हाँ नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आज मेरी बेटी घर पे है, मेडिकल सेकेंड ईयर में है, शायद हम लोग इतना दस दिन भी एक साथ रह पाते कि नहीं पूरी जिंदगी में, वो नहीं था।
हम्म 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 हम्म
आज वो मेरे साथ तीन महीने से और शायद एक महीने और रहेगी, तो ये तो ब्लेसिंग है।
हम्म
आज हमारी फैमिली बॉन्डिंग है, माँ बाप से मिलना, उनसे बात करना ब्लेसिंग है। हमने अपनी रिक्वायरमेंट कितनी छोटी कर ली है देख लो, बड़ी बड़ी गाड़ियां बंद हो गई हैं, खड़ी हैं, स्टार्ट करके हफ्ते में एक बार आगे पीछे करना पड़ रहा है।
हम्म हम्म बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
तो देख लो कि हमने इस छोटे से वायरस ने हमें अपनी औकात दिखा दी।
आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगर if we count our blessings and everything is fine, everything is fine, so there nothing wrong in this, so just just enjoy.
Yeah, everything is fine. There's nothing wrong in this. We we deserve this. We asked for it.
Hmm okay.
In fact, I would say we asked for it.
Hmm
So भगवान ने वायरस के थ्रू भेज दिया हम लोगों को कि अब भी सीख ले लो,
हम्म हम्म हम्म, सुधर जाओ।
सुधर जाओ, सुधर जाओ।
नहीं नहीं, मेरे को याद आ रहा है, मैं कुछ दिन पहले घर पे महाभारत ही देख रहा था, तो बलराम जी कृष्ण भगवान से पूछते हैं कि महाभारत इतना क्यों कराया, अगर तुम्हें इतने लोगों को मारना था तो कोई महामारी कर देते। तो मेरे को लग रहा है कि इस बार महामारी कर दिया उन्होंने सही में।
हाँ हाँ, लेकिन ये लेसन बार बार आना भी अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं है।
आना अच्छा नहीं है।
सो लेट्स होप कि we all stay safe and healthy, stay indoors. If not required, don't go out, because this next seven days are very, going to be very, very crucial.
hmm
And, uh, unless and otherwise a proper vaccine, which we expect, everyone keeps saying, ये बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा है कि अगस्त में आ रही है, जुलाई में आ रही है, उसने रशिया निकाल दिया, इसराइल ने निकाल दिया, लंदन बेचने निकल ही पड़ा है, तो ये सब बकवास है।
हम्म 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 हम्म
दिसंबर एंड जनवरी से पहले ये वैक्सीन हमारे पास, आम आदमी के पास नहीं पहुंचेगी और हमें उसका इंतजार करना पड़ेगा।
हम्म
और जो अर्ली वैक्सीन आएंगी वो कितनी सटीक होंगी, कितनी स्पेसिफिक होंगी, बोलना बहुत मुश्किल है। It's very difficult to say.
hmm
So herd immunity is the only answer right now.
What is herd immunity? मैं सुना तो बहुत हूँ बट
या ये बड़ा टर्म है कि जब कम्युनिटी स्प्रेड होने लगता है तो क्या होता है कि ये जो वायरस है ये अपॉर्चुनिस्टिक वायरस है, एक होस्ट से दूसरे होस्ट पे वो जंप करता है।
हम्म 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 हम्म
यहाँ पे इसकी खुराक पूरी होगी, वो दूसरे।
हम्म।
तो जब एक कम्युनिटी में जैसे सौ बंदे हैं और उसमें से चालीस ऑलरेडी अफेक्टेड हो गए, तो वो चेन ब्रेक हो रही है कि वो एक के बाद में उसको दूसरा नहीं मिल के तीसरा चौथा मिल रहा है, तो वो वायरस ट्रांसमिट नहीं कर पा रहा है।
हम्म। अफेक्टेड हो गए। ओके। हम्म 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 हम्म
तो फिर क्या होता है, वो अपनी मौत खुद मर जाता है।
Okay.
So that is herd immunity. लोग सोचते हैं सबको हो जाएगा तब हर्ड इम्यूनिटी को, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म
Thirty forty percent of the population get affected.
हम्म
तो वो जो one host to another host का जो जंपिंग प्रोसेस है वो ब्रेक होता है बीच में, and that's how herd immunity is developed.
हम्म।
And उससे हमें
बट थर्टी फोर्टी परसेंट तो अगर अपना इंडिया में सौ करोड़ से ऊपर है तो पच्चीस तीस करोड़ अभी तो फिर तो बहुत टाइम लग जाएगा।
इसको सर्दी खांसी जुकाम समझो बजरंग, और इसको बर्दाश्त करो और कर क्या सकते हैं।
ओके। हम्म नहीं मैं नहीं मेरे पास तो भाई है।
<laughs> तो
<laughs> सो वैसे आप लोग सबके पास भी है एंड I really appreciate जब मेरे को पता चला कि ये ऑस्ट्रेलिया और बैंकॉक वाले जो आपने जो वैक्सीन दिया था, so I always admired one thing is कि आप कितने सटीक और कितने विजनरी है आप, मतलब
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, जस्ट तुक तुक्का भिड़ा था कि इसमें काम करता हूँ तो इसमें भी करेगा
हम्म, नहीं नहीं we are lucky, we are lucky. नहीं बट ये तुक्का भिड़ाना और वो जो आपने कहा ना एक दो रन का फासला है, तो मेरे ख्याल से वो जो दो रन तीन रन का जो वो एज, वो कटिंग एज तो वो कटिंग cutting edge तो शायद आपने स्पेस टाउन को ऑलरेडी दे दिया है शायद आज के दिन में।
नहीं। और वो यस, वो एज, वो जो वो एक्स्ट्रा कटिंग एज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Yes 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 and yes.
I I would I would rather believe that कि अगर आज तीन महीना चार महीना बाद अगर लोग रिसर्च करके आ रहे हैं, सो I would rather मतलब बहुत दिल से इतना खुशी हो रहा है कि you know you could pierce through the time and you could see and you can evaluate. तो यही uh, सबसे ज़्यादा ज़रूरी लगता है कि कौन कितना कूल होके, लाइक मिस्टर कूल अपने धोनी साहब जो है ना लास्ट रन लास्ट ओवर तक मैच को भी जिताते हैं, लास्ट बॉल तक लेके जाते हैं और जिताते हैं।
लास्ट बॉल तक, यस यस
सो हम लोगों के पास तो आप हो, लास्ट बॉल तक हम लोग जाना नहीं चाहते हैं मगर क्योंकि we are all panic.
हम्म हम्म।
So
नहीं, पैनिक होने का कुछ नहीं है बजरंग।
हम्म हम्म
अगर आप अगर आप फीवर है आपको तो घर में बैठिए, आराम से रेस्ट लीजिए, बहुत सारा फ्लूइड पीजिए, अपने आप को हाइड्रेटेड रखिए और ठंडा गर्म मत होने दीजिए।
हम्म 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 हम्म
अगर आप गर्म पानी नहीं पी रहे हैं तो ठंडा भी मत पीजिए।
हम्म हम्म
और विटामिन सी एनरिच्ड खाना, या फिर अगर नहीं ले रहे तो सप्लीमेंट लीजिए। और अगर आप पॉजिटिव हैं तो बहुत सारी दवाएं अभी आ गई हैं, फेवरेबल दवाएं, एकदम स्पेसिफिक नहीं है जो बुलसाई जिसको बोलते हैं वैसा कुछ नहीं है, लेकिन है बहुत इफेक्टिव है।
ओके। हम्म हाँ हाँ।
वो दवाएं लेने से आप घर पे ही ठीक होगे और हॉस्पिटल का तो सोचो भी मत।
हम्म हम्म
भगवान न खाते सब अपने घर पे रहें, अच्छे रहें, स्वस्थ रहें, यही कामना है। और अगर हॉस्पिटल भी जाना है तो जाएंगे, वापस भी आएंगे, लड़के आएंगे, क्या है। पर दो percent of the population.
Okay.
तो दो की तो कोई बात भी नहीं करता, तो why should we discuss that.
hmm Okay let's
हम, हम 98 की बात करें, दवा खाएं, खुश रहें और मस्त रहें और जिए और जीने दो, ये दो, दो रखें।
क्या बात है। तो और मस्त रहे। अच्छा, एक बात मैं शेयर करना चाहता हूँ सबके साथ। आज हमारे प्रेसिडेंट साहब का मॉर्निंग में कॉल आया था और इसी वजह से मैं पालदा पालदा फ़ोन करके चिंता जता रहे थे कि there are people who are positive, they are not declaring, they are not informing the association, and the doctors who are treating them, they are also not informing the association.
पालदा, ओके,
तो Palda was little perplexed. So what message do we give to our residents on this accord कि
नहीं, this all I already said, yes this is very important कि अगर आप, आप अगर पॉजिटिव हो तो बताने में कोई हर्ज नहीं है।
hmm हाँ हम्म
जस्ट because आपके घर में वो काम वाली नहीं आएगी इसलिए आप उसको छुपा रहे हो तो बड़ी गलत बात है, क्योंकि आप ना सिर्फ अपना नुकसान कर रहे हो, अपना परिवार का नुकसान कर रहे हो, अपने पड़ोसी का नुकसान कर रहे हो, अपना समाज का नुकसान कर रहे हो, अपना देश का नुकसान कर रहे हो, सबका कर रहे हो।
हम्म हम्म
आप इस रोग को फैलाने में आप, आपका हाथ होगा, तो ऐसा ना करें।
हम्म हम्म हम्म
साहसी अच्छा होना अच्छा है, दुस्साहसी नहीं बनो।
हम्म नहीं तो ऐसा क्यों हो रहा है? आप अगर थोड़ा सा उस पर साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट पे भी अगर आप थोड़ा सा प- मतलब हेल्प करें हम लोगों को।
ये, ये, ये सोच है, ये एक सोच है और सबकी नहीं है, और उनको को
हम्म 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 नहीं, क्या उनको जिनको कोविड हो जाता है क्या उनको बुरा मतलब अरे भाई तेरे को कोविड हो गया, अरे तुम तो अनटचेबल है, अछूत है, मतलब वैस
नहीं, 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 आने वाले टाइम में उसको हुआ मुझे नहीं हुआ, वो लोग बोलेंगे नहीं, because वो तो हर घर घर की कहानी हो जाएगी और होने वाली है।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे में छुपाना नहीं है, उसका इलाज कराना है और सावधानी बरतनी है, लोगों को बताना है कि देखो मैं हो गया हूँ और आप हमसे दूर रहें, फिर मिलते हैं चौदह दिन बाद, तो फिर मिलेंगे, क्या है,
हम्म हम्म मतलब बेसिकली चौदह दिन का ही तो अ, मतलब चौदह साल का वनवास थोड़ी ना, चौदह दिन का है।
क्वारंटाइन है। यस यस, तो राम जी पे विश्वास रखो।
हम्म राम जी पे विश्वास रखे, राम जी बोल चौदह दिन मांगे दे दें इनको।
यस, राम जी ने आपसे चौदह दिन मांगे हैं, दे दो उन्हें।
अच्छा चलिए, तो बहुत ही अच्छी बात है, मतलब नथिंग टू वरी।
यस,
आप अ, एकदम अ, बोल रहे हैं कि हम लोग सब रिलैक्स्ड रहें और हम्म
देखो मैं तुमसे बजी बात कर रहा हूँ ना, तो कितना रिलैक्स होकर बात कर रहा हूँ और मैं आपको डराने की भी कोशिश नहीं कर रहा हूँ, होपफुली नहीं, तो डरना नहीं है, क्योंकि डरने से आपके टी सेल बी सेल नीचे चले जाएंगे।
बिल्कुल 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 एकदम नहीं, not at all, not at all. हम्म ये टी सेल और बी सेल क्या होता है? बी से तो ओके हाँ
ये फाइटर सेल्स हैं बॉडी के अंदर में जो आपको मॉलिक्यूलर ह्यूमरल ह्यूमिनिटी होती है।
हाँ हाँ नहीं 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 <laughs> ठीक है।
आपने मुझे बाध्य किया यूज करने के लिए, तो ऐसे में क्या होता है कि ये इम्यून सिस्टम को चार्ज अप करता है और वो लड़ जाता है, वो लड़ जाता है एंड वो लड़ता है तो आपका सामने वाला वायरस भी आपके सामने घुटना टेक देता है।
हम्म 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 हम्म
और शायद मेरे अंदर में वही टी बी सेल पर्याप्त मात्रा में कि मैं रोज ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव पेशेंट्स रोज दे, पॉजिटिव पेशेंट देख रहा हूँ, देखता हूँ कुछ ज़्यादा हूँ, तो अ, अभी तक तो टच कुछ हुआ नहीं, अगर हुआ भी तो देख लेंगे, देख लेंगे क्या।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से दोस्तों, जब हमारे पास भाई साहब है तो चिंता की कोई बात नहीं है। Nothing to fear when you are near.
Yes, yes,
I think it's all clear.
Stay safe, stay healthy,
Thank you. I think thank you brother, thank you so much.
God bless.